हलो मुश्कार फ्रेंट्स मान जोहिद सिंग यूआ वोचिंग ऑफिशियल यूट्यूब चैनल बेटल फो एससरी फो बेटल बेटल पिशन्स यूपी बियर 2021 के लिए रेजिनिंग के कुछ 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 हम लोग सालफ करेंगे इस वीडियो के मादम से और इसमें आपको मजाओंगा जो कि आप लोग गल्दी करते हैं एक्जामिनेशन में तो यहीं पर आप उसको सुधार लेंगे ठीक है छोटा से मिस्टेक है उसको भी सुधार ना होता है अगर आपका मार्क्स इन्हेंस करना है तो अगर यह वीडियो आपको प्रसंद आता है डेफिनिटल आ इस्तितियां दी गई हो जब एक उपर है तो नीचे कौन से संग्या होगा सबसे अशान है जैसे दो बॉक्स आपको दिखता है ठीक है तो इसका टाइप वन हम बनाते हैं इसका एक टाइप होता है कि जब दो पासा में इस पासे में दो चीज आपको कॉमन मिल रहा है और छ सबसे पहले क्या आएगा सबसे पहले अगर आएगा तो आएगा संगीतकार ठीक है लिख दें संगीतकार ठीक है उसके अंदर क्या आएगा उसके अंदर आएंगे यह वादकार ठीक है उसके अंदर आएंगे वादकार ओके और वादकार के अंदर क्या आएगा वाइलन बजाने वाले ठीक है क्या वाइलन बजाने वाले तो इस प्रकार से इसका बनेगा क्लियर हैं ऐसे सवाल मिलते हैं ठीक है जिसे आपसे कह देगा एसिया ऑप्शन देदेगा फिर एसिया के अंदर भारत फिर भारत के अंदर नई दिल्ली ठीक है तो ऐसा कुछ इस्ट्रेक्शर बनता है यह सब इजी होता है चलिए आई होप आपको समझ में आ गया हो देखते हैं थर्ड नमबर कुशिन पुस्तक अगर पुस्तक को प्रकाशित करता है पुस्तक प्रकाशक जो प्रकाशक होता है वो पुस्तक को प्रकाशित करता है उसी प्रकार फिल्म को क्या करता है निर्माता निर्मित करता है फिल्म को निर्मित कौन करता है फिल्म को नि से लेके ए से लेके ए टू जिट आपको क्या करते हैं और आप भी याद कर सकते हो इसका वीडियो बना रखाएँ अब रिजिन के प्लेलिस में जाएंगे तो यहां पर आपको फोर्णी बिलेगा ए से जेट कैसे याद कर दें तो आपके माददम से वह सब explain है ठीक है आप विजिट कीजिए तो सबसे पहले आपको याद होना चाहिए और आपको अपोजिट वर्ट भी याद होना चाहिए जिसे एक का अपोजिट क्या होता है जेड ठीक है इस इस प्रकार से पूरा next अभे ऐसे जब कुशिन मिलते हैं सबसे पहले हम इसकी numbering करते हैं सबसे पहले याद रखिए आपको numbering करना है जैसे कि मैं आपको लिख देता हूं fellala film का क्या है a d g h so first all ओफ इसकी numbering कीजिए numbering कैसे करेंगे जिसे याद होगा तो मतब दिमाग चलना शुरू कर देता है आपको प्रॉल्म नहीं होगा इसमें तो ना इतना करने के बाद आप देख रहे हो कि छे से अगर हम एक पर जा रहे हैं इसमें माइनस फाइब करना पड़ेगा ठीक है या फिर ऐसे सोचे कि अगर हम यहां एक से छे पर है प्लस पाँच करना पड़ेगा चाहे है प्लस पांच कर दीजिए चाहे इधर से करेंगे तो माइनस करना पड़ेगा तो सिक्स से वह पर जाने के लिए हमें है Já पी माइनस फाइफ धिक्या पूसी परकार हमें मील्क भजahaha है तो मिल्क की का नंम्बरिंग का लीजिए मिल्क नम्मर क्या होता तेरा आई का 9 आल का 12 कीका 11 चीक है इसको आपको याद करना होगा तब ही आसान बनेगा अब पांच-पांस माइनस कर रहे थे हैं तो हम 13 मेंसे माइनस कर दो 5 माइनस करो जब 13 में से 5 मैंस करेंगे तो आएगा 8 9 में से 5 मैंस करोगे क्या बचेगा आएगा 4 12 में से 5 मैंस करोगे आएगा 7 11 में से 5 मैंस करोगे 6 5 11 6 आएगा अब आपको पता होना चाहिए भी या 8 को क्या लिखते हैं 8 को H लिखते हैं 4 को क्या लिखते हैं सेवन इट मेंस आपका जी और सिक्स इट मेंस आपका एफ ठीक है एच डी जी एफ ऑप्शिंस कौन सा मैच कर रहा है देख लिए जी एफ एच डी एच डी जी एफ ठीक है ऑप्शन सी क्लियर हुआ चलो आई होब आपको समझ में आ गया होगा अब देखते हैं पांच नमर जो रिलेशन इनके साथ बनेगा वही रिलेशन हमें 210 में और जो या कुशिन मारक है उसमें मराना होता है तो 24 से 60 कैसे कर सकते हो तो बहुत सारी तरीके हैं तो सबसे पहले जो बेशिक तरीका होता है कि हम हमें स्कुआयर क्यूब से हमें इसको एडिनिफाइग करना होता है तो क्यूब से कर हम इसको करते हैं सबसे पहले अगर तरीका क्यूब करते हैं तो तरीक करना हो तो 27 देखो क्यूब या आपको याद रहेगा ना आपको कम से कम 2 से लेके और 30 तक आपको क्यूब याद करना है और इसक्वायर भी याद करना है तो क्यूब और इसक्वायर आ एक बढ़ाएंगे 4 4 का क्यूब माइनस 4 जितने का क्यूब करना उतने पर माइनस कर देना है तो 4 का करते हैं 4.16 64 64 माइनस 4 is equal to 60 मिल गए हमें उसी प्रकार जब अब हमें समझ में आ गया अब 210 का क्या क्यूब करें क्यूब माइनस करें तो हमारा 3 आ जाए मतलब 210 आ जाए तो 6 6 का क्यूब 216 होता है और 6 माइनस करेंगे 210 अब कैसे पता होगा भरी 6 का क्यूब 216 होगा तो आपको याद करना पड़ेगा जब आपको याद करोगे तो आपको दिमाग चलेगा ओविसली सी बात है तो इसी परकार से जब 6 का करेंगे और माइनस से जितना कई उसना मास साथ क्यूब कितना होता है 343 343 और मायनस सेवन करेंगे यह बनेगा कि 336 ठीक है कि आपक्षिन जाफशन जाफ औप्शन सी ठीक है तो इस प्रकार से इसको सौल्व करते हैं है आई नेक्स देखते हैं इसमें चाहिए अपराध आरोप लंबा नाठा गरीब अमीर हलका भारी एक डिफरेंस होगा यह क्या है एक दुसुरी पलसरे के अपूजिट हे नाठा लंबा आपको क्या करना होता है numbering numbering सबसे important होता है तो चलिए जियाना आप numbering करते हैं और उसके बाद फिर solve करने की कोशिश करते हैं तो B F Z Q तो सबसे पहले B का क्या होता है दो F का होता है 6 Z का होता है J 10 और q होता है 17 अब मैंने कैसी यांद कि थोड़ा हंड़ेड़ देगता हूं P मैं तता सभातों कि वीडियोह देखेंगे क्यों मतलब राजकुमार वह राजकुमार पी मतलब प्रिंश प्रिंश मतलब राजकुमार और क्यून मतलब रानी तो पी क्यूपी क्यू मijन से याद किया और 16 17 16 हो जाता है भी प्रेक्टिस करों घे और यह से याद करो गया आद हो अभी मैं solve करवाना तो उसको explain नहीं कर सकता ठीक है जी का होता है साथ जेड ओ होता है 15 अब देखो यू वी तो वी आपका कितना हो गया 22 कि इसको नंबर कर लो कि चलो इसको नंबर करते हैं आई आई यह क्या होता है नव बारह पी क्यू गच्व शोला सत्रह एक्स वाई जेड तो क्या होगा 24 एक्स वाई जेड ओविसली इस बात है समझ में आ रहा है तो सबसे पहले जो हम करते हैं सबसे पहले हमें नंबरिंग करनी होती है और numbering के बाद हम इसको solve करने की कोशिश करते हैं देखो क्या difference हमें मिल रहा है अब जनाब 7 से 10 जाने के लिए हमें प्लस 3 करना पड़ेगा प्लस 3 ठीके प्लस 3 करना पड़ेगा और 10 से 15 प्लस 5 मतलब प्लस पहले में प्लस 3 करना है और 10 से 15 जाने के लिए प्लस 5 और 15 से 22 बजाने के लिए प्लस 7 ये करम हमें मेना सी वाले में 9 से 12 प्लस 3 12 से 17 ?, 17 सब ड़ें प्लस 5 17 सब चोबिस चार- सब सुर्द साथ मतलब प्लस 7 मतलब इसमें भी 35 7 इसमें भी 35 7 इस्को देख लेते हैं 18 में 21 जाओगे तो प्लस 3 करोगे 21 से 25 जाओगे 21 से 25 नहीं 26 होगा जेड़ का 26 होगा 21 से 26 प्लस 5 और 26 अगर जाओगे तो वह साथ ठीक है क्योंकि 26 के बाद क्या होता है फिर से वह सब्सक्राइब 26 प्लस इसमें देखते हैं इसमें प्लस प्लस चार और करें दो छेशर चार प्रस चार और प्लस साथ तो यह वाला क्या है मारा गल्थ है क्योंकि टीनों में common है ट्री पांच प्रस साथ ठीक है तो यह तीनों common है एना आई होप आपको clear हो गया होगा ठीक है बहुत इजी सवाल आएंगे ज्यादा डरनी की जरूत नहीं है ठीक है बहुत रिल्यक्स हो जाएए इस सवाल को करते हैं आ आएगा नव आठाट सुल सतर ठीक है 21 में से 6 घटा होगे आएगा पंदरा 42 में से 3 घटा होगे आएगा 49 इसमें क्या बोला है कुशिन में देख रहे हो कि निवलिक्स में से उसे चुनिये जो अन्य तीनों से भीन है तीन एक जैसे होगा तो इस सवाल में हम ढूरते हैं ज तो तीन से क्या पांच डिविजबल होका नहीं कटेगा इस डिवाइड नहीं जाएगा तो भाई यह हमारा जो ए है ना इसका बस उसी में फॉल्ट है और सात्वे में भी ए में फॉल्ट था ठीक है और छटे में भी ए में फॉल्ट था मितल छे साथ आठ को ए ऑप्शन ही correct है ठीक है clear है तीनों में ए ए आ रहा है इंसर next सेखते हैं 9 number sit क्या दे लिया है 2, 14 और 16 ठीक है एना यह hope आपको समझ में आ रहा होगा मैं काफी आराम से explain कर रहा हूँ बहुत जले बाजी में नहीं कर रहा हूँ 12 से 4 जाने के लिए हमें प्लस 12 करना पड़ेगा अब 12 से 16 जाने के लिए क्या करना पड़ेगा प्लस 2 that's why हमें यहाँ अभी इसको देखना है कौन सा सेट कौन सा ऐसा सेट है जो इसके जैसा मैच कर रहा है तो इसको identify करना होता है बहुत जल्दी से 12 और 4 16 प्लस 12 और 1618 जाने प्लस 2 तो मैच कर गया मैच कर गया करेक्ट ऑप्शन सी ठीक क्लियर है नेक्स देखते हैं आपका क्या होगा भी है इसमें इसमें कुश्यमार्ट दिया हुआ है इसको सॉल्व करते हैं तीन पंद्रा कुश्यमार्ट इसमें इसमें दो तरीके से एक तो मैं बताऊंगा कि लोग मिस्टेक कैसे करते हैं और एक यह बताऊंगा कि करेक्ट क्या होता है तो सबसे पहले हम देख लेते हैं लोग मिस्टेक क्या करते हैं देखो तीन से पंद्रह बजाने के लिए आप क्या घर सकते हो एक बार चेंज करें उसके बाद करते हैं तीन से पंद्रव दने के लिए तो थ्री हुद प्री इंटु वण ठीके हो गया 3 अब थ्री इंटु 5 हो गया पंद्रह मतलब यह तीन हमारा सेम है तो यहां भी तीन होगा ठीक है और यहां से यहां पजाने के लिए प्लस चार कर रहा है इसमें प्लस चार करेंगे तो पांच चार नो तुना तुरिक 27 तो मतलब हमारा एंसर 27 होने जा रहा है करेक्ट इतना निकला समझ मेड़ाATA AP Stage 27 दिया हुआ है तो लोग क्या करते हैं इतना शॉल्व करने के बाद हम आगे नहीं सॉल्व करते हैं और 27 बार कर चले आते इंग्जामिनेर को दरसल examiner's को भी पता हुआ है कि 27 आएगा इस तरीके से और लोग मार के चलिए आएंगे और उशी में गलती होगा इसी में नमबर कर जाएगा यहीं से आप क्या होते हैं एक एक नमबर important होता है है चीए हमें क्या करना होता है इस चीज़ को मैं भी एकुरी करता हूं लेकिन आपको एक सटेप बाद करना होता है चीए है और हम एक स्टेप बात करेंगे तो मतलब तीन करेंगे और में चार जुड़ रहा है तो 9-4-13 तो 13-49 यहीं फसा था है 13-49 यहां 63 तो मतलब इस सवाल गलत है यह तरीका गलत है 27 बेसक इंसर आप निकाल पारें लेकिं तरीका गलत है और सवाल भी गलत है इस तरीके से अब हम आपको बताते हैं क्या होता है दूसरा तरीका जिसे कुशि आपकसे मार्क तरी शर्ट है अनब okay टूसर तरीका है डूसर तरीका क्या है तीन में में थीन से पंदरह जाने स्पीपकर किसना करना पड़ेगा है यह प्लस बारा है के की यहां चीजी और बारा है तो उसमयं कि तना एड़ करें मंगे जोको बाराओ अप्लस आट 12 प्लस 8 इस गल्ट हुआ 20 अब 20 में अगर हम 20 जोड़ देंगे तो हमारा आ जाएगा 35 ठीके समझे ये भी एक step है 35 35 इंसार आ रहा है जिनाब option C लेकिन 35 तक रुकना नहीं है एक step और बढ़ना है तो 28 में जब हमने 8 यहां पर add किया तो 20 हुआ तो 35 में मितलब 28 20 में प्लस 8 एड़ करेंगे होगा 28 अब 35 और 28 को जोड़ते हैं 35 और 28 आठ चार बार है तीरा तीन है तीन तो पांज़ चे तीरसाट मतलब हमारा जो नेक्स इस टेप हो तीरसाट आ रहे ना that's why यह वाला जो तरीका है यह करेक्ट है ओके यह तरीका समझ में आया एन आई होप आपको समझ में आ गया होगा ठीक है नेक्स देखते हैं 11 नंबर कुश्शन गया नंबर इसमें क्या है बहुत आसान सवाल है यह जो देख रहे ना इसके बाद क्या आ रहा है यह प्रवर्टन आ रहा है इसके बाद यह और यह देखो यह और यह एक जासा है तो अगर इसके बाद यह आ रहा है तो तो 36 151 के बाद भी उनहत्तर 31 आएगा ऑप्शन देख लेते हैं उनहत्तर 31 जहां पर कुश्य मारकर वहां पर यह आएगा और इट मियस्ट भी ठीक है यह क्या कौन सवाल होता है करम फॉलो करता है ठीक है कहली करम होता है बहुत ध्यान से करना होता है इसमें बहुत सारा समय होता है तो इसको प्रेक्षिर चाहिए ठीक है ऐसा सवाल को प्रक्टी करें यह एक लाने नहीं होता है जो कि इसमें बहुत हमें क्या करना था प्लस 3 और 12 से 18 जाने के लिए प्लस 6 मतलब हमें देखने की 3 की 3 के टेबल तीन तुन चेट तुन तरीक का नौ ठीके टीन के टेबल जा रहा है यह बंटिप्लाई कर दीजिए टेबल जा रहा है अब 18 में नौ जोड़ोंगे आगे आपका 27 ऑप्शन डी बस यही था छोटा सा सवाल था अब भी देखिए इसको भी शॉल करते हैं सबसी इजियेस्ट है देखो मारी एफ पहले हम आठ का क्या करते हैं पांच और दूना दस फाइब का क्या क्या करते हैं पांच दूना दस दस हो गया अब फिर दस का मंटिप्लाई हम करेंगे आठ में 10 इंटू 8 इसकल तो असी असी का आधा करेंगे होगा 40 ठीक है यही करम फॉलो हो रहा है निक्स करते हैं पांच का चार में पांच और बीस अब बीस दियां साथ साथ है साथ का आधा क्या होगा तीस हमारा तीस आ रहा ना दि बीस का आधा 10 option के कताई easy सवाल है समझें चलो करते हैं 14 नंबर question अब इसके लिए सबसे पहले दो को pen अगर हम pen को pen है उसको हम लिख सकते हैं अगर बी आर के बार को ctsl लिख सकते हैं तो उसी प्रकार prank को क्या लिख सकते हैं इसकी coding होती है एक तो तरीका यह होता है कि सबस सबसे पहले इसकी numbering करो जब आप numbering कर लेंगे तो उसकी बाद आपको समझना होता है कि सवाल क्या कह रहा है बिना numbering आपको समझनी पाएंगे और एक तरीका देखो इसमें कई सारी तरीके होते हैं अगर इसका थिए आपने पढ़ रखा है तभी यह आपको समझ में एक तरीका जो होता है कि उसी couldiγ में से आपको निकालना होता है तो चाहिए दो तरीके से बनता है यह से सवालं तो हम दूसरा वह तरीका निकालेंगे जैसे कि पेन हम देखते पी की कोल्डिंगा होद यहां पे दिया हुआ है एन न का का कोल्डिंग दिया होता Сबसे पह लेख दो P के Coding N, R का Coding क्या है? R, यहां बार्ग में देखे हो, R का Coding दिया हुआ है S, तो हम बार्ग N, S, A, A, A का क्या दिया हुआ है? T, यहाँ T बना देंगे, N, N की Coding क्या है My Dear Friends? O, N का O, N, K, K की O tous दिया है? L, N, S, T, O, L, N, S, T, O, L, It means, Option 7, That's it, दूसरा तरीका क्या था थोड़ा एक्स्ष्पिन में भी कर दीता हूं उसको इसको पी इट है ठीके और एंजेड ओ लेकिन ऐसा सब्सक्रावा पहला दूसरा तरीका लगाईए कहीं आसा तो नहीं हम इसको नभर इंग करें हमारा टाइम खराब और इसके बाद simple तरीका बन जाए तो इसको सबसे पहले करते हैं नमबर करते हैं पी 16, 5, 14, 14, 26 और 15 पहले तरीका में यह होता है कि इसमें आपको देखना होता है कि 16 से 14 में कितना प्लस हो रहा है 5 से 20 में क्या चेंजिस आ रहा है या 14 से 15 में जाने के लिए प्लस एक एड़ करना पड़ेगा उसी प्रकार बार्क को आप देख सकते हो बी ए आर के बार्क उसको देख सकते हैं और अगर इसमें मैच कर रहा है तो फिर अप्लाई कीजिए बहुत सारी सवाला भी मैं आगे बताऊंगा कि आप मैच करता है इस तरीके से नमबरिंग करने स और बहुत साथ तरीका होता है कि बहुत सिंपल पैन का जो मैच कर रहा है और बार्क का जो मैच कर रहा है उसको सिंपल प्रैंक में हम अप्लाई कर देते हैं हमारा मिल जाता है चीक है नेक्स एकते हैं इसमें इसमें भी हम सेकेंड वाला जो मैं बताया ना वही अप्लाई क इसको किस पूर्डिंग करेंगे तो सबसे पहले आर है इसमें नलिए आर का क्या दिया है आर का जाँ र का चार हो गया ओ ओ पर है यह ब्रो वाइफ 5, 5, B, B का ढूड़िये, B का होता है 2, अब 2 बार B है, तो यहाँ दो बार लिख दीजिए, है ना यहाँ पे, E, E ढूड़िये, यहाँ पे है, E का होता है 8, 8 लिखिए जनाब, और उसके बाद R ढूड़िये, R को लिखा 4, तो लिख दीजिए, S ढूड़िये, S for sister, sister में है 9, 9, यह 9 कर दीजिए, अगर यह कोडिंग मिलता है, तो आप आगे बढ़ जाएए, तो को, 45, 22, 840, 45, 22, 840, it means option D, काफी easy होता है, लेकिन दूसरा वाला का तरीका लगाएंगे ना, तभी आपका सही जाएगा, अब कतन निसकर्स, 3-4 कुशन तो आने ही वाला है, कतन और निस स्वास्त के लिए सारीदिक व्याम आवश्यक है, कतन जो है इना positive कतन है, अच्छे स्वास्त के लिए सारीदिक व्याम आवश्यक है, निसकर्ष क्या बोल रहा है, निसकर्ष क्या बोल रहा है, निसकर्ष की आयू में tennis खेलता है, यह निसकर्ष का कोई मतलब है क्या, कतन से कोई मतलब है इक्जाक्ली मतलब होना च Willким अधिशन के यह यह नहीं है जब कथन का मतलब ही नहीं है तो हम क्या कर सकते ना तो निशकर्स एक फॉलो कर रहा है और ना दूसरा फॉलो कर रहे हैं दोने फॉलो SUtron II Ahh He यह पॉज़िव थेक्र दिमान तो परिक्षाम हें उत्रिण होगा तो समझ रहे हो स्कॉस्य कर सकाशा का पहला स्टेट में ते आन्न परिक्षामूड होने ठीक है परिक्षाम उत्रिड होने के लिए उसे बुद्धिमान होना चाहिए ये कथन से मैच कर रहा है वह परिक्षाम उत्रिड कर लेगा ये कहीं से कहीं से इसका शम्मन्द नहीं है टमी इस कि जो पहला है न पहला ही फॉलो कर रहा है समझ अदेर फरस्ट फॉलो कर रहा है इन मेंज़ कि आपका केवल फस्ट वाला नहीं थी है कि करेंगे ओके क्लियर समझ में आ गया चलिए अब मूव करते हैं नेक्स्ट कुशन नेक्स्ट कुश्ट क्या है मैं डियर अठारा नम्र कुश्ट है ऐसे कुश्ट भी आपको मिलेगा देखो अगर आप बताओगे तो मैं स्पीड बढ़ा दूँगा बताने का बहुत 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 एक्स्ट नहीं करूंगा जैसे सब लोग करते हैं फटा फटा आए और कुश्ट को सॉल्व किया और आपको मजब भी आएगा देखने जाओगे तो ब्लैंक हो जाओगे क्योंकि अंडरस्टेंडिंग बिल्ड करनी होगी कि कैसे कुशिन पूस्ता है कैसे हमें इसको बनाना है अठान नमब कुशिन देखते हैं एक परिवार में एक पुरुष है उसकी पत्निया है ठीक हम ऐसे कर लेते हैं तो मेल फीमेल कर ले एक दो तीन चार ठीक है या फिर ऐसा किजिए एस एस कर देते हैं एक मिनिट क्या करते थे जिसमें की थोड़ा सा भाई अंडरस्टेंड करने में फूर्शत मुझे देखो एस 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 मितलब उसके चार बेटे हैं इन दोनों के चार बेटे हैं ठीक है तो उनकी पतनी है उस उनकी वाइफ भी होंगी तो सब इकी भाईया क्या है एक एक वाइफ भी है मतलब वाइफ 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 इसको लिखने जरूर्द नहीं है लेकिन थोड़ा एक्स्प्रेंज कर रहा हूं इसलिए लिख रहा हूं उनकी चार पतनिया है प्रतेक पुत्र के अपने परिवा क्या है डॉर्टर कि तीन सन अरेग्वे डॉर्टर तो ऐसे सब के हैं तीन तीन बेटे हैं पूरे परिवार में पूर्शों की संख्या कितनी है तो तीन सन यहां भी हैं तीन सन इसके भी तीन सन इसके भी तीन सन इसके भी मतलब चारतियां बारा बारा सन तो हो गए इन चार बेटों के और चार बेटे यह बारा चार तोला और एक पापा जी यह 17 मतलब मेल की जो संक्या है वो है 17 समझ गए क्लियर हुआ तो बैया ऐसे थोड़ा सा कुषिन को अराम से पढ़ना है अराम से करना है जल्लबाजी नहीं करना है आपको ठीक है पूछ किया रहा है देख लीजिए टूटल सदस पूछेगा तो टूटल सदस बता दीजिए फीमे पूछन लिखा दो इसमें क्या होता ना ऐसे कुषिन में लोग देखके ही लोगी के हालत खराब जाता है पढ़ते ही नहीं कुछन छोड़ देते हैं पढ़िए जनाब इसको अच्छे से पढ़िए ए बी सी डी पांच लोग है एक बेंच पर बैठे हैं उनमें से ए जो है के बराबर में बैठा है तता सी डी के बराबर में पर डी यी के पास नहीं बैठा है क्योंकि यी बैंच सी का अस्थान दाई ओर से दूसरा है और आपको चीजों को अच्छे से explain कर देना जिसी कि आने वाले समय आगे भी जो कुभी कुशिन मिले आप उसमें शोर हो जाएं तो सबसे पहले क्या कीजिए कि भाई कि इस पर बैठें पांच लोग एबी सीडी एक बेंच पर बैठें उन्हें से एबी बराबर में हैं कि एबी बराबर में हैं हमें इसको सॉल्व नहीं करना है इसको छोड़ना है सीडी के बराबर में है सी जो है वो डी के बराबर में है ठीक है इसको भी अभी छोड़ना है पर डी जो है वो ए के पास नहीं बैठा है क्योंकि इबेंच के बाई किनारे बैठा है यहां से स्रू क कि का अपने हुआ है यहां पर यहां बैठा हो आपके अपने हाथ को देख लिजे है आपका बाएंuran दाया हाथ यह बोला है इसाई बैठा और है इस अब मुन सब फरकशन है की मैं इसकर श्रॉफ कि कौनरी बैठा है पार मेटें हों कि यह इंटिजू कि के भी खतं है कि इसने क्या गोला है C ढ१ि के बराबर में सी जो है वो डिके बराबर में इस दी के बराबर मतलब सुष्पउ यह एक दुसरे से पास पास ही अब दो बच रहा है हमारा और कि इसने कहा कि आ लिक अज़िव ही और डी के पास नहीं बैठा करें है दी और ये कहां बहुत लूदीर हो गई इनमें उनमें सेssä ए है कि बराबर में बैठाय है अब यहाँ यहां भबूत है है जो है ए होगाज है ए जो है ए कदाखन धाई हूए आए एते बिगाईर है बी और एकदाई ओर है ले मतलब E और B के दाइं साइड में कौन बैठा है A बैठा है यही तो बोल देखो ना जो A है वो B और E B और E इसके दाइं और बैठा है दाइं और यही होता है ना भई समझ में आ रहा है ना A यह बैठा है लेकिन A और C साथ बैठे हैं आव यह भी बोल रहा है कि A और C साथ बैठे हैं तो हैं साथ साथ में तब एक किस अस्तान पर है अब बताओ इसमें भी कुछ पूछने वाली बात है कि बाबु शाब A तो बद्धिया बी और C कहा है बी और C की बीच समझ में और बहने बहने हैं अच्छा जब भी जब भी यह रिलेशन वाले सवाल आए ना ब्लड रिलेशन बोलते हैं इस पर खुब डराते हैं लोग ब्लड रिलेशन सबसे असान होता है ब्लड रिलेशन जब भी आप करते हो ना तो अपने रिलेटूप्स को याद कीजिए अब उन सगे संबंदियों को याद कीजिए उसको अपने कुशिंस में आड कीजिए फर्स्ट और लॉफ जब ए बी बहने बहने हैं सबोस्टाइट माल लोग सबोस्टाइट आपकी कोई म माताजी हैं आपकी मा की बेहन मतलब बेहन होगी मतलब आपकी क्या लगेंगी घूँम कीजिए भीया मौसीश लगेंगे अगर यह मीरी हमारी मा है तो भी हमारी मौसी बने अगर दोनों के वीच में क्या रूलिशन है भाया बहन बहन है अब बोल 58 आर और सर कर हैं और्ट अ भाई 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 является true कि एकी बेटी कि फ्रेकल बेटी हैं naok हिक कि बेटी कि है आर की बहन एक कि बरीकर के आउर ऑफ़िए क्रीकल मालूद श्राहे गिलिकांत एक क्वेटेवाद ऐ और 16 तेनी एक बीटी आर की बहन है ठीक है एक बीटी आर का बहन है तो बोल रहा है कि बी और एस में क्या संब्ध है कि समझ मैं आया है बी-ँर-एस में gsmaw birthday इनका बहुत आशान होता है के रे समझ में आया और समस्मझ में कोई कुछिन नाया हो तो कमेंट कर दिदेना ठीक है मैं नेक्स वीडियो में उस कुछिन को फिर से बताऊंगा आपको ठीक है क्लियर हुआ तो 20 कुछिन था मुझे पता है थोड़ा मैं स्लो पढ़ाया लेकिन आप लोग कहेंगे तो मैं फार्ष भी पढ़ा दूंगा आप पर डिबन करता है और मेरा काम था कि आपको समझाना और आपको अंडरस्टेंड करवाना इना है उप आपको समझ में आ गया होगा थैंक यू थीओ व जबेट आप तक ले दनाप प्रिंज